नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Market Report. आइए बात करते हैं Gold MCX की। दोस्तों, अभी आपकी स्क्रीन के सामने ये Gold MCX का चार्ट है जिसमें मैंने पाँच मिनट के टाइम फ्रेम को लगाया हुआ है और इसमें जिस तरीके की मूवमेंट लास्ट ट्रेडिंग सेशन में रही और अभी जो करंट लाइव मार्केट चल रहा है, इसे देखते हुए हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि आने वाले टाइम में, आने वाले सेशन में वो कौन से प्राइस लेवल है जो इसमें सपोर्ट और रेजिस्टेंस का काम करेंगे और उन्हें देखते हुए हमारा आगे का क्या व्यू है, क्या हमें बाइंग करनी चाहिए, सेलिंग करनी चाहिए या थोड़ा सा वेट करना चाहिए किसी भी ट्रेड में एंटर करने से पहले। तो आइए शुरू करते हैं पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे Gold MCX का चार्ट। दोस्तों, लास्ट ट्रेडिंग सेशन से अगर हम शुरुआत करें तो मार्केट में एक इस तरीके का पैटर्न बना, साइडवेज ट्रेंड था। जैसे जैसे इवनिंग सेशन की तरफ हम गए, मार्केट ने एक स्ट्रेंथ दिखाने की कोशिश करी, थोड़ी सी करेक्शन और ज़्यादा स्ट्रेंथ आई, जिसमें इसने 48,229 के हाई प्राइस को टच करने के बाद एकदम से करेक्शन दिखाई और वहाँ से फिर मार्केट में एक रिकवरी दिखाते हुए मार्केट क्लोज हो गया। 48,000 के आसपास के प्राइसेस बार बार देखने को मिल रहे हैं गोल्ड में। और आज एक्सपेक्टेशन तो ऐसी ही थी कि गोल्ड में पॉजिटिव ओपनिंग होना काफ़ी मुश्किल लग रहा था, क्योंकि कल इंट्राडे में मार्केट ने जिस तरीके का एक ट्रेंड दिखाया था उसमें कुछ सेलिंग के इंडिकेशन आ गए थे, तो मार्केट ने आज गैप डाउन ओपनिंग की और प्राइसेस अभी तक नीचे की तरफ होल्ड होते हुए हमें नज़र आ रहे हैं। करंट प्राइस 47,821। गोल्ड को बहुत ज़्यादा टाइम हो चुका है अपने इन लेवल्स को होल्ड करते हुए। अब आगे का ट्रेंड कैसा हो सकता है, क्या चांसेस हैं ऊपर जाने के, क्या चांसेस हैं नीचे जाने के, और कहाँ पर लेवल्स हैं जो हमें ध्यान में रखने हैं, उन सब लेवल्स को हम डिस्कस करेंगे और उनको देखते हुए ये समझने की अभी कोशिश करते हैं कि अगर नीचे जाए तो क्या होना चाहिए, ऊपर जाए तो क्या होना चाहिए। ठीक है, चलते हैं पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे। यहाँ पर अगर हम देखें मार्केट में एक सेलिंग, प्राइसेस यहाँ से थोड़ा सा ऊपर, फिर नीचे, ऊपर, जिगजैग पैटर्न और मार्केट में फिर करेक्शन और प्राइसेस यहाँ पर कंसोलिडेट होते हुए नज़र आ रहे हैं। देखिए, एक मेजर फैक्टर जो गोल्ड को सपोर्ट कर रहा है, और ये फैक्टर छोटा नहीं है, ये काफ़ी बड़ा है, वो है Nifty में करेक्शन। Nifty में कल जिस तरीके के साइन हमने देखे, मार्केट में करेक्शन के चांसेस थे, लेवल्स ब्रेक हो गए। आज फिर आ, मार्केट ने शायद एक अच्छी डाउन साइड को कंटिन्यू किया। रिकवरी भले ही आ गई है, पर वो रिकवरी फिर भी उतनी नहीं है कि मार्केट को एक अपसाइड ट्रेंड में बना सके। Nifty में आने वाले दिनों में हम और ज़्यादा करेक्शन की एक्सपेक्टेशन रख रहे हैं और कम से कम जो चार्ट पे एक पैटर्न बन रहा है वो इस तरीके का बन रहा है कि Nifty में वापस कोई फ्रेश हाई बनना, ऑल टाइम हाई, वो बहुत ज़्यादा मुश्किल रहेगा। और अगर इसी तरीके का एक पैटर्न बन रहा है तो कहीं ना कहीं ये चीज़ें गोल्ड के लिए काफ़ी सपोर्ट देंगी और गोल्ड के प्राइसेस में एक तेज़ी बन सकती है, ठीक है। पर जब तक कोई एक पर्टिकुलर लेवल ब्रेक नहीं होता गोल्ड में, तब तक बाइंग करना थोड़ा सा रिस्की ज़रूर रह सकता है। तो उन सब चीज़ों का भी हम ध्यान रखेंगे। पर ये कुछ फैक्टर है जो इसमें बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व है गोल्ड के ट्रेंड में, ठीक है। इसीलिए एक चीज़ हम देख रहे हैं कि सिल्वर में करेक्शन आ गई है। अपने हाई प्राइस से अगर हम बात करें, जो इसने sixty six thousand eight hundred के आसपास का टच किया, वहाँ से सिल्वर ने करीब ढाई हज़ार पॉइंट की एक करेक्शन शो कर दी, शो की है। जबकि गोल्ड में अगर हम करेक्शन की बात करें तो सिर्फ चार सौ पाँच सौ पॉइंट की एक नॉर्मल करेक्शन के साथ गोल्ड ट्रेड कर रहा है अपने हाई से, ठीक है। तो अभी यहाँ पर भी अगर हम देखें तो गोल्ड में ओपनिंग प्राइसेस और थोड़ा सा मार्केट ने अपने आप को इन्हीं लेवल्स पे होल्ड कर रखा है। और थोड़ा आगे चलते हैं एक घंटे के टाइम फ्रेम पे, वहाँ देखते हैं कि क्या व्यू नज़र आ रहा है। यहाँ पर अगर हम देखें तो लास्ट वीक गोल्ड में करेक्शन आई थी, तब से लेकर अभी तक मार्केट में एक स्ट्रेंथ, प्राइसेस ऊपर और मार्केट यहाँ पर अभी ट्रेड कर रहा है। बहुत स्ट्रांगली इसने इन लेवल्स को होल्ड करके रखा। उसके बाद यहाँ पर फिर से एक्सपेक्टेशन बनी थी कि प्राइसेस शायद नीचे जा सकते हैं, इसे भी मार्केट ने होल्ड किया, फिर मार्केट यहाँ पर आ रहा है। अभी जो लेवल्स हैं वो इतना स्ट्रांगली ब्रेक नहीं हो रहे डाउन साइड में कि इसमें एक डाउन साइड भी कंफर्म हो। मार्केट में एक साइडवेज पैटर्न है जो गोल्ड ने बहुत टाइट रेंज के साथ होल्ड किया हुआ है। कंफर्मेशन कब आएगी? कंफर्मेशन तब आएगी जब मार्केट में वो मेजर रेजिस्टेंस ब्रेक हो जाएगा जिसके बाद हम एक अच्छी अपसाइड एक्सपेक्ट कर रहे हैं। अगर ऐसा कोई प्राइस ब्रेक नहीं होता तो गोल्ड में यहाँ पर या तो मार्केट रुका रहेगा या धीरे धीरे थोड़े से अपने ट्रेंड को नीचे लाने की कोशिश करेगा। पर ये दोनों ही चीज़ें मतलब मतलब डिपेंड करता है कि प्राइसेस जो हैं वो ऊपर जाएंगे या नहीं जाएंगे उस एक पर्टिकुलर लेवल पे। वो लेवल कहाँ है उसको अभी हम देखेंगे। चलते हैं थोड़ा सा और आगे चार घंटे के टाइम फ्रेम पे। यहाँ पर अगर हम देखें तो मार्केट में एक करेक्शन, करेक्शन यहाँ से एक अपसाइड और अपसाइड, और मार्केट ने अभी करंटली इस रेंज को होल्ड करके रखा हुआ है। देखिए इस रेंज की हम एक्सपेक्टेशन पहले से रख रहे थे कि ये रेंज मार्केट कम से कम होल्ड करके रख सकता है। अभी सेलिंग के कोई स्ट्रॉन्ग इंडिकेशन चार्ट पे देखने को नहीं मिल रहे हैं। वो स्ट्रॉन्ग इंडिकेशन कब आएंगे? जब मार्केट और थोड़ा सा नीचे आके लेवल्स को ब्रेक कर देगा। पर गोल्ड में जिस तरीके का एक पैटर्न बन रहा है, नीचे में जो लेवल्स हैं वो हर थोड़ी थोड़ी दूर बाद एक मेजर स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है। मतलब यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, तो कहाँ किसी भी लेवल पे अगर इसे स्ट्रॉन्ग सपोर्ट मिल जाता है तो प्राइसेस एकदम से ऊपर आने की भी कोशिश कर सकते हैं। तो उन लेवल्स को अभी हमें ध्यान में रखना है। और थोड़ा आगे चलते हैं डेली टाइम फ्रेम पे।
यहाँ पर अगर हम देखें तो मार्केट में एक correction correction correction, recovery strength strongly इसने होल्ड कर रखे हैं ऊपर के प्राइसेस। ये देखने में तो ऐसा लग रहा है कि जैसे कोई ट्रेंड लाइन ड्रॉ हुई हो, पर अगर इस रेंज को गोल्ड ने ऊपर में ब्रेक कर दिया तो ये तेज़ी भी बहुत स्पीड से आ सकती है। मतलब ऐसा नहीं कि प्राइसेस सिर्फ होल्ड होकर रुक जाएंगे इसके ऊपर, सिंगल डे में या दो तीन ट्रेडिंग सेशन में ही प्राइसेस जो हैं वो काफ़ी ऊपर जा सकते हैं। तो कौन सा वो लेवल है, किस तरीके से हम देख सकते हैं मार्केट को। डाउन साइड में सिर्फ एक बड़ा कंसर्न है कि अगर मार्केट नीचे जाता है तो सपोर्ट लेवल जो है वो बार बार है और बहुत पास पास में है। और पहला सपोर्ट लेवल मार्केट कहाँ ब्रेक करेगा उसके लिए भी हम बात करते हैं। चलते हैं एक घंटे के टाइम फ्रेम पे। देखिए मार्केट होल्ड है, कोई मेजर डाउन साइड ओपनिंग के बाद अभी देखने को नहीं मिल रही है। पहला सबसे इम्पॉर्टेंट लेवल जो गोल्ड को ब्रेक करते हुए देखना है, मतलब डाउन साइड के लिए कि वीकनेस आ रही है गोल्ड में। इंट्राडे में लेवल ब्रेक हो रहे हैं पर मार्केट में उसका कोई खास इंपैक्ट नहीं पड़ रहा, क्योंकि जिस रेंज को होल्ड किया हुआ है वो रेंज गोल्ड को नीचे नहीं जाने दे रही। तो पहला लेवल क्या रहेगा, सॉरी 47,600 के नीचे प्राइसेस का होल्ड होना। अगर प्राइस होल्ड नहीं हो रहे हैं तो इसे भी कंसिडर नहीं करा जाएगा। इस रेंज के नीचे जब तक गोल्ड होल्ड नहीं होता तब तक आप इसमें सेलिंग का भी इतना स्ट्रॉन्ग व्यू ना बना के चलें। उसका एक रीज़न है क्योंकि सिल्वर ने अपने एक सपोर्ट प्राइस को टच कर दिया है, वहाँ से अगर उसमें भी बाइंग आनी शुरू हो जाती है तो गोल्ड में भी इसका असर पड़ेगा और गोल्ड के प्राइसेस भी ऊपर की तरफ मूव कर सकते हैं। ठीक है, दूसरी चीज़ कि ये तो सिर्फ पहला लेवल है 47,600, इसका जो नेक्स्ट लेवल है वो है 47,200, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आ, इन दोनों लेवल्स में जो चीज़ हमें देखनी होगी वो यही रहेगी कि ये पहला लेवल 47,600 क्या ये ब्रेक होता है सक्सेसफुली और इसके नीचे मार्केट अपने आप को होल्ड करने की कोशिश करता है या नहीं। जिस तरीके का एक पैटर्न बन रहा है गोल्ड को अभी एकदम से नीचे जाने में और नीचे के प्राइसेस होल्ड करने में, वो कहीं ना कहीं एक उसके लिए एक स्ट्रगल जैसा बन जाएगा। ठीक है, मार्केट में एक रेंज बनी हुई है जिसको देखते हुए प्राइसेस का नीचे जाना एकदम से नहीं लग रहा, प्राइस इस तरीके से नीचे मूव कर सकते हैं और थोड़ा टाइम ले सकते हैं। ठीक है, तो एक इस तरीके का पैटर्न बन सकता है। ये मेरी अपनी ऑब्जर्वेशन है, जिस तरीके का एक ट्रेडिंग पैट वो चार्ट पे जो पैटर्न बन रहा है उसको देखते हुए मैं बता रहा हूँ। ऊपर में मार्केट में जो इंट्राडे में स्ट्रेंथ आ सकती है, ये प्राइस लेवल अभी के हिसाब से मैं बता रहा हूँ आपको, वो है 48,080। ये प्राइस ब्रेक होता है मार्केट में बहुत ज़्यादा चांसेस इस चीज़ के बन जाएंगे कि गोल्ड के प्राइसेस में एक स्ट्रेंथ बन रही है और प्राइसेस ऊपर की तरफ मूव कर रहे हैं। ये प्राइस ब्रेक करता है तो एक लास्ट प्राइस रह जाएगा forty eight thousand two hundred thirty, ठीक है। ये प्राइस हमें देखने होंगे और 230 के बाद अगर मार्केट एकदम से नीचे आने की कोशिश करता है तो कहीं ना कहीं फिर हमें अपनी सिचुएशन को, उस सिचुएशन को रिव्यू करने की ज़रूरत रहेगी कि निकल जाना चाहिए या नहीं निकलना चाहिए, क्योंकि इसके ऊपर 230 के ब्रेक करने के बाद मार्केट में बहुत ज़्यादा चांसेस इस चीज़ के बन जाएंगे कि 300 भी ब्रेक होगा और मार्केट एकदम से रॉकेट की तरह शायद ऊपर की तरफ एक मूवमेंट दिखा सकता है, ठीक है। तो सबसे पहला नियरेस्ट लेवल जो है, जो गोल्ड को डाउन साइड में ब्रेक करना है, वो है forty seven thousand five six hundred. तो इस लेवल को जब तक ब्रेक नहीं करता तब तक कोई स्ट्रॉन्ग सेलिंग का व्यू बनना वो मुश्किल है। तो दोस्तों ये था मेरा Gold MCX पे अभी का वीडियो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, बने रहें मेरे साथ, देखते रहिए Market Report. धन्यवाद।